नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं बिहार inshots. लालू प्रसाद के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव बीते कई दिनों से काफी सुर्खियों में छाए हुए हैं। सुर्खियों में छाने की वजह चाहे राजद के स्टार प्रचार लिस्ट से तेज प्रताप यादव का नाम ना होना हो या फिर बिहार विधानसभा में जिन दो सीटों पर उपचुनाव होने हैं वहां राजद के प्रत्याशी के लिए नहीं बल्कि किसी और प्रत्याशी के लिए प्रचार प्रसार करने की बात हो। कई सारी बातें हैं जिसके कारण तेज प्रताप यादव लगातार सुर्खियों में हैं। लेकिन आज जो खबरें निकल कर आई हैं वो ये है कि तेज प्रताप यादव आज सिवान जा रहे हैं। जी हाँ, सिवान की चर्चा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि राजद के पूर्व सांसद mohammad shahabuddin के बेटे osama shahab का बीते दिनों निकाह था, जहां पर नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव भी पहुंचे थे। तस्वीरें भी हमने आपको दिखवाई थी। लेकिन आज तेज प्रताप यादव सिवान जा रहे हैं। लेकिन सिवान जाने से पहले जब वो मीडिया से मुखातिब हुए तो उन्होंने ढेर सारी बातें की और क्या कुछ कहा पहले आप वो सुनिए।
से पुराने रिश्ते भी रहे हैं मोहम्मद Shahabuddin,
हैं? हाँ, Osama से तो मिलने में जा रहे हैं क्योंकि शादी में नहीं गए थे, आज वो विदाई करा रहे हैं तो उसमें हमको न्योता मिला है तो मैं जा रहा हूँ।
इसलिए आप लोग जा रहे हैं।
हमको तो शुरू से मतलब है, Osama से तो लगातार मेरी बातचीत होती रहती थी, Osama से तो मेरी लगातार बातचीत होती रहती थी और हम लोगों ने उनको दुख के घड़ी में भी हम लोगों ने मदद करने का काम किया, ऐसी बात नहीं है।
ऐसा नहीं, लोगों नीचे करो। ठीक, शुभकामना देकर कहा कि बहुत अच्छा कर रहे हैं, शुभकामना भी है, बधाई भी।
नहीं, अच्छी बात है, उनको भी आशीर्वाद है, मुख्यमंत्री बने, अपने काम करें।
ठीक।
तो आपने सुना कि किस तरीके से तेज प्रताप यादव के आज रुख बदले बदले नजर आ रहे हैं। जी हाँ, ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि बीते कई दिनों से लगातार चर्चाएं ये हो रही थी कि तेज प्रताप यादव तारापुर में जिन सीटों पर उपचुनाव होने हैं वहां पर वो प्रचार प्रसार किसी और प्रत्याशी के लिए करने वाले हैं। जी हाँ, राजद के स्टार प्रचारक लिस्ट से जब से तेज प्रताप यादव का नाम नहीं था, जब से राजद ने वो लिस्ट जारी की तब से पूरे राजद में घमासान छिड़ चुका था और लगातार तेज प्रताप यादव हमलावर हो रहे थे। उन्होंने ट्वीट भी किए थे इसको लेकर और इसके बाद खबरें ये आने लगी थी कि तेज प्रताप यादव किसी और के लिए प्रचार प्रसार करेंगे। लेकिन आज उन्होंने इन सारी बातों पर इनकार कर दिया है और उन्होंने कहा है कि ऐसी कोई खबर नहीं है, वो किसी के लिए प्रचार प्रसार नहीं करने जा रहे। साथ ही उन्होंने साफ लफ्जों में शायद बहुत दिनों बाद ये कहा है कि वो तेजस्वी यादव के लिए कामना करते हैं कि वो आगे मुख्यमंत्री बने। जी हाँ, जब मीडिया ने उनसे ये सवाल किया कि तेजस्वी यादव ने उन्हें पथ यात्रा के लिए बधाई दिया है तो उन्होंने भी साफ लफ्जों में कहा है कि हम भी ये कामना करते हैं कि तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री बने। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।